Friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, UPPSC RO ARO के लिए हम लोग यहाँ पर टेस्ट सीरीज़ को कवर कर रहे हैं। हिंदी के टेस्ट सीरीज़ में अभी तक तीन टेस्ट को कवर किया गया है और यह चौथा टेस्ट है। डीएससी के द्वारा अभी तक जो टेस्ट यानी dhyeya ias के द्वारा अभी तक जो टेस्ट कराए गए हैं वो छः टेस्ट कराए जा चुके हैं और अभी तक जो अवेलेबल हमारे पास जो जीएस का टेस्ट सीरीज़ भी अब आ गया है, तो जल्द ही आपको उसको आज या कल में जो है वो भी स्टार्ट हो जाएगा जीएस का, ठीक है। क्योंकि इसी के साथ जो कंप्लीट करते चलेंगे, क्योंकि रिवीजन के तौर पर भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है रिवीजन करने के लिए भी। तो यहाँ पर आज के इस टेस्ट सीरीज़ में चौथा देखेंगे, उसके बाद जीएस का भी है टेस्ट सीरीज़ आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी तक हमारे पास अवेलेबल नहीं था, अब है तो अब मैं इसका जो है वीडियो आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो आइए स्टार्ट करते हैं टेस्ट सीरीज़ नंबर फोर हिंदी की, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है दोस्त, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को आप जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। तो आइए फटाफट स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले थोड़ा क्षमा चाहेंगे कि वॉइस में हो सकता कोई दिक्कत हो, क्योंकि मुझे जुकाम बहुत ज़्यादा है। फिर भी यहाँ पर हम लोग कवर करना ज़रूरी है, क्योंकि ये सब तो होते रहेंगे और टारगेट को भी कंप्लीट करना ज़रूरी हो जाता है। तो आइए यहाँ पर हम लोग पहला प्रश्न देखते हैं, स्टार्ट कर देते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक गलत है, आपको यहाँ पर बताना है। ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। यह गलत सुमेलित है, क्योंकि चिरंतन का जो विलोम होता है वह जो है शाश्वत ना होकर किस क्या होता है, नश्वर होता है, ठीक है। चिरंतन का विलोम क्या होता है, नश्वर। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, श्रव्य का आपको विलोम बताना है। तो श्रम का, श्रव्य का जो विलोम होता है वह हो जाएगा दृश्य। Option C is correct answer. अब यहाँ पर क्या है कि अब बहुत सारे लोग कमेंट करेंगे कि श्रव्य का विलोम अश्रव्य होगा। तो देखिए, श्रव्य के किसी चीज़ को अगर आप विलोम आपको निकालना है तो पहली बात तो उसका आपको अर्थ मालूम होना चाहिए। अब यहाँ पर श्रव्य का मतलब होता है, एक तरह से आप देख सकते हैं कि श्रव्य है तो ऑडिएबल यानी सुनने योग्य हो, अश्रव्य का मतलब सुनने योग्य ना हो। अब यहाँ पर दृश्य भी दे रखा है, जो dhyeya ias की आंसर की है उसमें क्या है कि सी इन्होंने माना आंसर, लेकिन मेरे हिसाब से जो होना चाहिए दोस्तों वह ऑप्शन ए ही होना चाहिए, ठीक है। बाकी आप अपना अपना देख सकते हैं। अगर आप हरदेव बहारी को पढ़ेंगे, डॉक्टर हरदेव बहारी, तो वहाँ पर आपको श्रव्य का विलोम जो दिखेगा वह अदृश्य होगा। लेकिन अगर आप वहीं पर घटना चक्र पढ़ेंगे तो घटना चक्र में आप श्रव्य का विलोम अश्रव्य देखेंगे। मेरे हिसाब से जो होना चाहिए वह होना चाहिए अश्रव्य, ऑप्शन ए, ठीक है। तो चलिए आप अपने हिसाब से जो लगाना चाहें लगा सकते हैं, ठीक है। मेरे हिसाब से आपको जो लगाना है दोस्तों वो लगाना चाहिए अश्रव्य, ठीक है। आगे चलते हैं।
अगला प्रश्न है तीसरा कि ग्रहण का विलोम क्या होगा? यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ग्रहण का विलोम होगा अर्पण। Option B is correct answer. प्रश्न संख्या नंबर चार है कि आपको यहाँ पर सही उत्तर का चयन करना है। यहाँ पर विलोम दे रखे हैं, शब्द और विलोम उनको यहाँ पर मिलाना है, सही सुमेलित करके आपको आंसर बताना है। अब यहाँ पर सबसे पहले आप आसान शब्दों को पकड़िए। अब जैसे कि विपुल दे रखा है ना, बहुत लोग बोलते हैं इसके पास बहुत ज़्यादा विपुल धन संपदा है, मतलब बहुत ज़्यादा अधिक है, तो विपुल का आप लगाएंगे क्या, अल्प हो जाएगा, ठीक है, अल्प मात्रा में। तो विपुल क्या है, विपुल का विलोम हो जाएगा अल्प, तो डी का जो है होगा थ्री, डी का थ्री हंड्रेड परसेंट आप श्योर हैं तो आप यहाँ पर दो पकड़िए, ए और डी को पकड़ लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, एकत्र है। अब एकत्र का जो विलोम हो जाएगा वो हो जाएगा विकीर्ण, ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट आप श्योर हैं कि एकत्र का विलोम विकीर्ण होगा, तो बी का हो जाएगा दो, तो बी का दो जो दिख रहा है वह दिख रहा है डी में, तो ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल जो सही जवाब हो जाएगा वह डी हो जाएगा। इस तरह आप मिला सकते हैं, या आप ऑप्शन ए को पकड़ लीजिए क्योंकि यहाँ पर वन टू थ्री यहाँ पर भी नहीं पकड़ सकते हैं आप, ठीक है। इसमें आप किसी को भी कॉमन नहीं ले सकते हैं कि एक अगर आपका सही होगा तो हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर किसी में भी वन टू थ्री फोर करके नहीं दे रखा है, इसलिए यहाँ पर एक को अगर मिला पा रहे हैं तो उससे काम नहीं चलने वाला है। यहाँ पर आपको कम से कम दो ज़रूर मिलाना है, ठीक है। कभी कभी एलिमिनेट हो जाता है, अगर आप एक पकड़ लेते हैं तो एलिमिनेट हो जाता है। धवल का जो है हो जाएगा आपका, धवल का होगा मलिन, ठीक है, धवल का क्या होगा, मलिन हो जाएगा, और चांचल्य का जो विलोम होगा वो होगा स्थैर्य, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब होगा दोस्तों। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि आविर्भाव का विलोम क्या होगा, तो बहुत बार पूछा गया है, इसको सबको रट भी गया होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा तिरोभाव। Option D is correct answer. अगला प्रश्न है आपका, आपको यहाँ पर एक गलत युग्म का चुनाव करना है, तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको यहाँ पर चयन करना है दोस्तों गलत युग्म का। तो सात्विक का जो विलोम होता है वह क्या होता है, सात्विक का विलोम जो होता है वह होता है आस्तिक ना होकर के क्या होता है, तामसिक होता है, तामसिक। तो इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पर गलत जवाब है, यानी सही सुमेलित नहीं है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। अगर आप हंड्रेड परसेंट हैं तो आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी देख सकते हैं नॉलेज के लिए कि रथी का विलोम विरथी होता है, विधि का निषेध होता है, जबकि ऋजु का जो है वो वक्र होता है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों आलोक। आलोक का विलोम आपको बताना है, तो आलोक का जो विलोम होता है दोस्तों वह हो जाता है तिमिर। Option D is correct answer. अगला प्रश्न है सदाशय का विलोम आपको बताना है, तो सदाशय का विलोम होगा ऑप्शन सी दुराशय। स्मरण का आपको विलोम बताना है, तो स्मरण का जो विलोम होगा दोस्तों वह क्या होगा, तो स्मरण का जो विलोम होगा वो ऑप्शन बी यानी विस्मरण। Option B is correct answer. अगला प्रश्न है आपका बड़बड़िया क्या है? बड़बड़िया है लिखा, ठीक है। बा है अड़ा है और बा अड़ा पर ई की मात्रा छुटी के, ठीक है। इसके बाद या पाक मात्रा है। तो बड़बड़िया का क्या होगा? बड़बड़िया का जो विलोम होगा वह होगा बिल्कुल, है ना, बहुत ही बड़बड़िया आदमी हो यार, बहुत बोल रहे हो तुम, मतलब बहुत ज़्यादा बोलने वाला। तो यहाँ पर जो है बड़बड़िया का जो विलोम होगा वो कहेगा बहुत गुमसुम रह रहे हैं, ठीक है। Option C is correct answer. आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपका वर्तनी शुद्धि से है, तो शुद्ध वर्तनी का आपको यहाँ पर चयन करना है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सा जो है वो शुद्ध वर्तनी है। तो यहाँ पर दोस्तों सही जवाब होगा बारात जो है अपने आप में एक शुद्ध वर्तनी है। आधीन दे रखा है, आधीन का जो शुद्ध होता है वो होता है आधीन न होकर क्या होता है? अधीन होता है, ठीक है, अधीन होगा। आशीर्वाद दे रखा है, क्या दे रखा है? आशीर्वाद। तो यहाँ पर जो सही जवाब होगा ये आशीर्वाद जो दे रखा है, यहाँ पर सा पर जो छोटी ई की मात्रा है, यहाँ पर जो है वो बड़ी ई की मात्रा हो जाएगी, ठीक है, तब यहाँ पर शुद्ध होगा। अच्छा, बचपन से थोड़ा याद आ रहा होगा, बूढ़ बुजुर्ग बहुत कहते थे कि अच्छा बहुत आता है तुमको, जरा आशीर्वाद लिख के दिखाओ। लोग जल्दी जल्दी में क्या लिख देते थे? आशीर्वाद लिख देते थे, ठीक है, जबकि ये जो जो है इस पर होना चाहिए वहाँ पर, ठीक है। तो अगला है आपका गुरुजी, क्या है लिखा है यहाँ पर? गुरुजी। तो यहाँ पर जो है शुद्ध आपको यहाँ पर बताना है। अब गुरुजी का क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे स्वर संबंधी त्रुटि है, ठीक है। तो यहाँ पर जो रा में जो आप देख रहे हैं बड़ा ऊ का मात्रा दिख रहा है इस तरह, ठीक है। तो यहाँ पर जो है छोटा ऊ का मात्रा होगा, ठीक है, गुरुजी होगा। यहाँ पर क्या होगा? गुरुजी। ऑप्शन यहाँ पर जो बी है वो सही जवाब होगा। बाकी आप देख लीजिए, यहाँ पर आगे चलते हैं। वर्तनी की दृष्टि से एक अशुद्ध शब्द का आपको यहाँ पर चयन करना है। तो यहाँ पर जो आपका दे रखा है ऑप्शन डी, यह सही जवाब होगा। यहाँ पर दिया है विद्यार्थीगण, क्या है? विद्यार्थीगण, ठीक है। तो विद्यार्थीगण में जो है यहाँ पर जो इसका अगर आप शुद्ध बनाएंगे तो यहाँ पर जो होगा वो यहाँ पर जो था पर बड़ी ई की मात्रा है ना, यहाँ पर छोटी ई की लगा देना, तो यह भी शुद्ध हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब होगा। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है शुश्रूषा की शुद्ध वर्तनी आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा option A, option A is correct answer. जो छोटा सु है यहाँ पर छोटा सा में बड़ा सा लगा देना, छोटा ऊ की मात्रा, तब यह शुद्ध वर्तनी हो जाएगा। शुश्रूषा का क्या होगा? शुश्रूषा। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है वर्तनी की दृष्टि से यहाँ पर आपको शुद्ध शब्द बताना है। सही जवाब होगा आपका ऑप्शन सी श्रृंगार। क्या? श्रृंगार जो है एक शुद्ध वर्तनी है, जबकि जो आपका पूजनीय दे रखा है ये होता है क्या? पूजनीय, ठीक है। तो यहाँ पर जा और या जो लिखा है इसका अगर आप शुद्ध करेंगे तो ये होता है आपका पूजनीय, ये शुद्ध हो जाएगा आपका, ठीक है। और ये आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, पूजनीय का जो लिखा है ये इसका जो शुद्ध होगा वो होगा पूज्य भी होता है, ठीक है। सन्यासी की अगर बात की जाए तो सन्यासी में आप देख रहे हैं, सन्यासी में यहाँ पर जो है, जो ये सन्यासी लिखा है यहाँ पर थोड़ा आप सन्यासी होता है, ठीक है, यहाँ पर अंकबिंदी लगती भी है, ठीक है, तो यह शुद्ध हो जाएगा। इसके बाद अगर आप देखेंगे क्या है श्रीमती, तो श्रीमती जानते हैं आप, बोलते हैं माता का नाम बताइए तो लोग बताते हैं श्रीमती लगा करके, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पर इस तरह आप देख सकते हैं। तो सही जवाब क्या है, श्रृंगार अपने आप में एक शुद्ध वर्तनी है। अगला प्रश्न है, यहाँ पर भी आपको शुद्ध वर्तनी चयन करना है। यहाँ पर सही जवाब होगा आपका, आपको देखने में भी आप पढ़ते होंगे राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में, तो आप देखने से भी आपको पता चल रहा होगा कि यह शुद्ध वर्तनी नहीं है। दूसरा प्रश्न आप पढ़ लीजिए, कार्य कार्यक्रम दे रखा है तो कार्यक्रम भी जो है आपका अशुद्ध है, क्योंकि कार्य ये जो कर्म जो होता है कर्म प्रधान, ठीक है, तो कर्म वाला जो है यहाँ पर क्रम लगेगा, ठीक है, यहाँ पर टकारे आप लगा देंगे रहा, ठीक है, तो यह भी शुद्ध होगा, तो यह भी अशुद्ध है। अब उज्ज्वल में देख रहे हैं, उज्ज्वल में क्या है, इसका शुद्ध जो होगा वो उज्ज्वल होता है, ठीक है, क्या होता है, उज्ज्वल। यहाँ पर जो आधा जा होगा वो डबल होगा, ठीक है, उज्ज्वल होगा, तो ये भी अशुद्ध है। कैलाश का देखेंगे तो यह भी अशुद्ध है। यहाँ पर पूछा क्या है, शुद्ध पूछा है, ठीक है, तो यहाँ पर आप जो है ऑप्शन कर लीजिए जो दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा आप जो है इसको यहाँ पर त्रुटि है, आप इसको कर लीजिए यहाँ पर, वैसे ऑप्शन डी इन्होंने माना है तो आप यहाँ पर इसको रा को हटा दीजिए, ठीक है। अब यह जो है बिल्कुल शुद्ध हो गया, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब होगा, ठीक है। कैलाश जो यहाँ पर बड़ा सा छोटा सा होता है, यहाँ पर जो ऊपर रहा यहाँ पर का मेरा हो जाएगा, ये भी शुद्ध हो जाएगा, यहाँ पे डबल जो है आधा जो हो जाएगा तो ये भी शुद्ध हो जाएगा, तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही कर लीजिए, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से आपको जो है एक आश्रम का जो है पर्यायवाची शब्द नहीं बताना है, ठीक है, कि कौन सा नहीं है। आइए विकल्प देख लेते हैं। तो विकल्प आप देख सकते हैं, यहाँ पर आश्रम का कौन सा पर्यायवाची नहीं है, इन चारों में आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब जो होगा दोस्तों वह होगा आयतन। क्या होगा? आयतन। आयतन जो शब्द है वह आश्रम का पर्यायवाची नहीं है, बाकी अस्तर, मठ और अखाड़ा ये सभी के सभी जो है वो आश्रम के पर्यायवाची हैं। तो आयतन किसका पर्यायवाची होगा? आयतन जो होता है वो घर का पर्यायवाची होता है। अगला प्रश्न है, मदनारी, भव, हर, त्रिलोचन किसके पर्यायवाची हैं?
तो अगर आपने त्रिलोचन पकड़ लिया, ठीक है, भव हर हर भी आ जाता है कि, ठीक है, मदनारी भव, ये थोड़ा आपको ऐसा लग रहा होगा, लेकिन हर त्रिलोचन ये सभी जो है आपके दिमाग में आ रहे होंगे, ये जो है भगवान शंकर की महेश, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सी सही जवाब हो जाएगा, त्रिलोचन, ठीक है। यहाँ पर हर हरि होता विष्णु, ठीक है, इस तरह। चलो आगे चलते हैं। अगला प्रश्न दे रखा है, बीभत्सुर विजयी किसका पर्यायवाची शब्द है? इसका संधि विच्छेद आप करेंगे तो बीभत्सु विजयी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है पर्यायवाची शब्द, यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी अर्जुन का। अगला प्रश्न है, ये कौन सा नदी का पर्यायवाची नहीं है? नदी का, यहाँ पर आपका सही जवाब होगा। तनड़ी जो है वह नदी का पर्यायवाची नहीं है। तनड़ी जो पर्यायवाची होता है वह नाव का होता है। क्या इसका? नाव का पर्यायवाची। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक तलवार का पर्यायवाची नहीं है? तो तलवार का जो पर्यायवाची नहीं है दोस्तों वह है अस भी होता है, करवाल भी होता है, चंद्रहास भी होता है, लेकिन ऑप्शन सी जो दे रखा है जिष्णु, तो जिष्णु जो पर्यायवाची है वह किसका होता है? इंद्र का, ठीक है, किसका? इंद्र का। इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब होगा। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न दे रखा है, निम्नलिखित में आपको पर्यायवाची वर्ग में एक शुद्ध जो वर्ग दे रखे यहाँ पर चयन करना है। यहाँ पर ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। खगोत, खदोत, पटबीजना, प्रभाकीट, ये सभी के सभी जो होते हैं पर्यायवाची वह जुगनू के पर्यायवाची हैं, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पर भी सही जवाब होगा। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, यहाँ पर कोयल का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है। तो कोयल का पर्यायवाची जो शब्द होता है दोस्तों वह होता है कलघोष, श्यामा, काकपाली, यानी ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब होगा, सभी के सभी। अगला है खटपद, दिवरेफ, चंचरीक, श्लीमुख इत्यादि, ये किसके पर्यायवाची हैं? यहाँ पर आपका सही जवाब होगा, ये सभी के सभी जो पर्यायवाची हैं वह भृंग के हैं। किसके? भृंग के। अगला प्रश्न है, बगीचा का आपको पर्यायवाची शब्द बताना है। तो जो बगीचा पर्यायवाची शब्द होगा वह होगा आराम, निकुंज, उपवन, सभी के सभी जो है वो बगीचा के पर्यायवाची हैं। अगला है आपका 25 नंबर, यहाँ पर पूछा जा रहा है हलधर, बहुत आसान है ये। तो हलधर आपको पूछा जा रहा है कि इसका पर्यायवाची है दोस्तों। तो हलधर जो है किसान का होता है, बिल्कुल सही है। महिधर यहाँ पर्वत पहाड़ होते हैं तो ये नहीं है, ठीक है। बलराम दे रखा है तो ये भी होते हैं हलधर के पर्यायवाची। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दे रखा है डी वह सही जवाब हो जाएगा, ए और सी इज करेक्ट आंसर. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक शुद्ध वाक्य का आपको चयन करना है। शुद्ध वाक्य का, पहला ऑप्शन दे रखा है कि यह पानी का कुआं सूखा क्यों है, यह पानी का कुआं सूखा क्यों है। तो यहाँ पर जो सही जवाब होगा इनका, इसको अगर आप शुद्ध करेंगे तो यह शुद्ध होगा, यहाँ कुआं क्यों सूखा है, ठीक है, कुआं ही ऑलरेडी पानी का होता है यहाँ पर, इसलिए यहाँ यह कुआं जो है सूखा क्यों है, यह शुद्ध हो जाएगा। पानी का इसको आप हटा देंगे, ऑलरेडी पानी का होता है कुआं। यहाँ पर अगला है आपका अपना पराया की भावना, ठीक है, तो यहाँ पर जो अपना पराया है, यहाँ पर जो शुद्ध होगा वह होगा अपने पराये की भावना। गिलास के अंदर दूध है, ठीक है, तो गिलास के अंदर दूध है, अब जल्दी जल्दी पढ़ेंगे तो बिल्कुल सही करेंगे कि हाँ गिलास के अंदर दूध है, लेकिन गिलास में दूध होगा यहाँ पर शुद्ध, ठीक है, तो इसलिए ये भी ऑप्शन जो है वो गलत दे रखा है। भारत का भूगोल, भारत का भूगोल की एक प्रति खरीदनी है, ठीक है, प्रिंट प्रति खरीदनी है आपको, तो बिल्कुल ये सही है, ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब होगा। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है अशुद्ध वाक्य का आपको यहाँ पर चयन करना है, किसका, अशुद्ध वाक्य का। पहला दे रखा है कि स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान बंगाल से अनेक, स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान बंगाल से अनेक पत्र और पत्रिकाओं का प्रकाशन होता था, ठीक है, यहाँ पर को दे रखा है, ठीक है, क्या है, को है। तो स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान बंगाल से अनेक पत्र और पत्रिकाओं, पत्र और पत्रिकाओं को प्रकाशन होता था। अब यहाँ पर आप दिमाग लगाएंगे, अगर मान लो को की जगह यहाँ पर का होता, क्या होता, का, तो आप क्या करते, बिल्कुल सही कर देते, लेकिन वह भी गलत हो जाता, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप शुद्ध इसका वर्तनी बनाएंगे तो पत्र की पत्र की जगह यहाँ पर आपका यौगिक जो चिन्ह होता वो जुड़ेगा, ठीक है, यहाँ पर जो और दे रखा वो हट जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर जो शुद्ध होगा वह होगा स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान बंगाल से अनेक पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन होता था, ठीक है, यहाँ पर जो है आपका सही जवाब तब हो जाता बिल्कुल सही। तो यह क्या है, अशुद्ध है अपने आप में, ठीक है। प्रातःकाल घूमने से स्वास्थ्य बेहतर होता है, बिल्कुल सही है। यहाँ अशोभनीय वातावरण है, मुझे मेले में जाना है, ये सभी के सभी जो है वो सही है। अगला अगला प्रश्न है 28 नंबर, आपको यहाँ पर शुद्ध वाक्य का यहाँ पर चयन करना है दोस्तों, शुद्ध वाक्य का। खबर सुनकर मैं विस्मय हो गया, तो विस्मय जो दे रखा है यहाँ पर क्या होना था, विस्मित, तब यह शुद्ध होता, यह भी अशुद्ध है। उन सभी में से तुम ही सबसे पहले पहुँचे, उन सभी में से तुम ही सबसे पहले पहुँचे, यह बात बिल्कुल वाक्य जो दे रखा है वह सही है। Option B is correct answer. अपना पराया की भावना, यहाँ पर क्या होगा, अपने पराये की भावना, ठीक है।
तो ये वर्ड देखिए अपने पराये कई बार पूछा, तो अपने पराये इसको थोड़ा दिमाग में रखना। शिक्षा लेने में कंजूसी क्यों, शिक्षा लेने में कंजूसी क्यों, तो शिक्षा ली नहीं जाती, शिक्षा प्राप्त की जाती है। तो यहाँ पर जो है वो होगा शुद्ध इसका क्या, शिक्षा पाने में कंजूसी क्यों, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पर बी जो है वो शुद्ध है बिल्कुल, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं, यहाँ पर आपको अशुद्ध वाक्य का चयन करना है, अशुद्ध वाक्य का, ठीक है। पहला दे रखा है यह राजनीतिक समस्या है, यह बिल्कुल सही है। वह दंड देने योग्य है, वह दंड देने योग्य है, तो यहाँ पर जो शुद्ध होगा वह होगा यहाँ पर योग्य नहीं, ठीक है, कोई योग्यता थोड़ी देखी जा रही, वो है दंडनीय, ठीक है, दंड के पात्र है। यहाँ पर जो क्या होगा वह दंड का क्या है, पात्र है, ठीक है, क्योंकि वह है तो दंड का पात्र यहाँ पर क्या है, शुद्ध होता, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही जवाब हो जाएगा अशुद्ध वाक्य कौन सा है, option B is correct answer. वह बहुत निर्दय है। अन्य सभी जो दे रखे हैं वो सही है। आगे चलते हैं, तीस नंबर है कि निम्नलिखित में से एक अशुद्ध वाक्य का आपको यहाँ पर चयन करना है। जो अशुद्ध वाक्य दे रखा है ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब होगा। इसका अगर आप शुद्ध वाक्य बनाएंगे तो पंडित नेहरू की मृत्यु बहुत ही यहाँ पर जो दुखपूर्ण है, यहाँ पर क्या होगा, दुखद, ठीक है। पंडित नेहरू की मृत्यु बहुत ही दुखद थी। बाकी सभी जो दे रखे हैं वह सही है। आगे चलते हैं, अगला जो प्रश्न है आपको यहाँ पर तत्सम शब्द बताना है। तत्सम शब्द का आपको यहाँ पर चयन करना है। चार विकल्प हैं आपके सामने, तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, क्योंकि आदर्श जो है अपने आप में एक तत्सम है और इसका जो तद्भव होता है वो होता है क्या, इसका जो तद्भव होगा वो होगा आर सी। क्या होता है, आर सी, ठीक है। कर्तव्य दे रखा है तो कर्तव्य एक तद्भव है, इसका जो तत्सम होगा वो हो जाएगा क्या, कर्तव्य हो जाएगा, ठीक है। अवलोचना, तो अवलोचना भी एक तद्भव है और इसका जो तत्सम बनेगा हो जाएगा आलुंचन। क्या होगा, आलुंचन, ठीक है। जबकि जो आपका दे रखा है अनूठा, तो अनूठा शब्द जो है ये भी तद्भव है, इसका अगर तत्सम बनाएंगे तो अनूठा का हो जाता है आपका अनुत्थ। क्या हो जाएगा, अनुत्थ हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपको तद्भव दे रखे हैं, उनके सामने तत्सम दे रखे, इसमें से कौन सा गलत है या आपको बताना है कि सही सुमेलित नहीं है। जौ का योग होगा बिल्कुल सही है। थोड़ा का स्तोक होगा यह भी सही है। खंबा, ठीक है, तो खंभा का जो होता है वह खात ना होकर के क्या होगा, खंभा का सिंपल सा आप जानते हैं ये होता है स्तंभ, ठीक है, क्या होगा, स्तंभ होता है। तो इसलिए जो है वो गलत सुमेलित है, यानी सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। बेन का जो है वेणु होता है, हाँ बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है एक तद्भव शब्द का आपको चयन करना है। तो तद्भव शब्द यहाँ पर जो सही जवाब होगा वह होगा ऑप्शन सी मसान। मसान एक तद्भव, इसका अगर आप तत्सम बनाएंगे तो मसान का तत्सम जो होता है वो होता है शमशान। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब होगा। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, एक तत्सम शब्द नहीं है। यहाँ पर जो संस्कृत जैसा कुछ दिखे तो आप उसको समझिए, थोड़ा ऐसे ही दिमाग में रखा करिए। ऑप्शन ये भी सही, ये भी सही है। रीता जो दे रखा है, रीता एक तत्सम नहीं है। रीता का अगर आप तत्सम बनाएंगे तो वो होता है रिक्त। ऑप्शन यहाँ पर जो है वो बी सही जवाब होगा। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न भी आपको यहाँ पर तत्सम शब्द बताना है। तो यहाँ पर जो बी दे रखा है ऑप्शन जागरण, ठीक है, जागरण अपने आप में एक तत्सम है और इसका जो हाँ तद्भव होगा वो होता है क्या? जागना। क्या होता है? जागना जो है एक तद्भव हो जाएगा इसका। जबकि वहीं पर आप देखेंगे जो दाख दे रखा है तो दाख एक क्या है? तद्भव शब्द होगा और इसका जो तत्सम बनेगा वो बनेगा द्राक्षा, ठीक है। और पाहुना, पाहुना का अगर आप तत्सम बनाएंगे तो पाहुना का जो तत्सम होता है वो हो जाएगा प्राघूर्णा, प्राघूर्णा, ठीक है। बजरंग, तो बजरंग जो है अपने आप में एक तद्भव है और इसका जो तत्सम बनेगा वो होगा वज्रांग। क्या होगा? वज्रांग, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अगला है आपका पंसारी तत्सम। किसका? पंसारी। तो पंसारी का जो तत्सम होगा वह क्या होगा आपको बताना है। यहाँ पर आपका सही जवाब होगा option C is correct answer. अगला प्रश्न है, आपको यहाँ पर बताना है कि कौन सा सही सुमेलित है। मंगलवार, मंगलवार तद्भव है, इसका तत्सम भौमवार, बिल्कुल सही। मदारी का मंत्रकारी तत्सम, यह भी सही। मच्छर का मत्सर, यह भी सही है। सभी के सभी बिल्कुल सही सुमेलित है। Option D is correct answer. आगे चल, श्रृंखला, श्रृंखला का तद्भव आपको बताना है। Option B is correct answer, संकल होता है। अगला प्रश्न है, एक यहाँ पर आपको तद्भव शब्द का चयन करना है। यहाँ पर आपका सही जवाब होगा छिलका। छिलका अपने आप में एक तद्भव शब्द है और अगर आप इसका तत्सम बनाएंगे सकल, क्या होगा? बड़ा सा का खाली ला खाली सकल, ठीक है। कुल्हड़ ये अपने आप में तद्भव शब्द नहीं है, जो है क्या है? तद्भव तत्सम है। तो कुल्हड़ का तद्भव क्या हो जाता है दोस्तों? इसका तद्भव हो जाएगा ओ तत्सम, ये हो जाएगा, ये तत्सम है, ठीक है। तो इसका तद्भव बनाएंगे तो बिल्कुल ठेठ कुल्हड़, ठीक है, क्या? कुल्हड़। और चित्रकार है तो चित्रकार अगर बनाएंगे तद्भव तो आप क्या कहेंगे?
चितेरा, ठीक है। वहीं पर प्रसरण है तो प्रसरण को आप जो है क्या कह दीजिए, तद्भव में बिल्कुल ठेठ में आप कह सकते हैं क्या, पसरना, ठीक है। प खाली, सा खाली, रा खाली, ना पे बड़ा आग मात्रा पसरना। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द है? तत्सम शब्द आपका यहाँ पर सही जवाब होगा सुगंध। क्या है? सुगंध जो है अपने आप में एक तत्सम शब्द है, तो इसका जो तद्भव बनेगा वो बनेगा सोंध, ठीक है। क्या होगा? सोंध, ठीक है। बाकी जो ताव, फांसी, आयस, ये सभी जो शब्द दे रखे हैं यह तद्भव हैं, ठीक है। इसका अगर आप तत्सम बनाएंगे तो ताव का हो जाएगा ताप, आयस का इसका हो जाएगा आदेश, ठीक है। वहीं पर फांसी दे रखा है तो फांसी का जो होगा वो हो जाएगा तत्सम, क्या, पाप बड़ा आ का मात्रा, बड़ा सा पर छोटा ई की मात्रा, ठीक है, ये हो जाएगा काप आ का मात्रा पासी का। आगे चलते हैं। 41 नंबर है, हृदय का विदारण करने वाला दृश्य के लिए एक शब्द, ठीक है। तो वाक्यांशों के लिए एक शब्द आपको बताना है। यहाँ पर आपका सही जवाब होगा हृदय विदारक, option C is correct answer. अगला प्रश्न है, दोबारा जन्म लेने वाला के लिए एक शब्द। कभी-कभी न्यूज़ में आप देखते होंगे, दिखाते हैं, देखो ये दोबारा जन्म लेने वाले के लिए, ठीक है, तो इस तरह की न्यूज़ है। चलिए, दोबारा जन्म लेने वाला के लिए एक शब्द आपको बताना है। यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी द्विज। अगला प्रश्न है, अप्रमेय किस वाक्यांश के लिए एक शब्द है? अप्रमेय, यहाँ पर आपका सही जवाब होगा जो प्रमाण द्वारा सिद्ध ना हो सके उसको कहा जाता है अप्रमेय। चलिए अगला प्रश्न है आपका, राज्य के प्रधान द्वारा निकाला गया आधिकारिक आदेश के लिए एक शब्द। आपका यहाँ पर सही जवाब होगा ऑप्शन बी अध्यादेश। अगला प्रश्न, जो अधिक समय तक जीवित रहने के इच्छुक हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? यहाँ पर सही जवाब होगा जिजीविषु, ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, स्वयं गुरु बनकर दूसरों से अपनी पूजा कराना के लिए एक शब्द। स्वयं गुरु बनकर दूसरों से अपनी पूजा कराना, यहाँ पर एक शब्द क्या होगा? गुरुडम, ऑप्शन यहाँ पर बी जो है वो सही जवाब हो जाएगा। 47 नंबर, जिसका दमन करना कठिन हो एक शब्द में क्या कहेंगे? ऑप्शन बी दुराधर्ष। अगला प्रश्न है, जो राब, जो यहाँ पर आप इसको थोड़ा आपको ब्लर दिख रहा होगा, ठीक है, तो ब्लर ना इसको आप लिख दीजिए जो, जो सब काम, जो सब काम अपने भरोसे, अपने भरोसे करता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? जो सब काम अपने भरोसे करता हो उसके लिए एक शब्द होगा स्वावलंबी। Option C is correct answer. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर आपका सही जवाब होगा option B is correct answer, क्योंकि उत्तराधिकार में मिली जायदाद को, उत्तराधिकार में जो मिली जायदाद है उसके एक शब्द में क्या कहा जाता है? रिक्त कहा जाता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन बी जो है वो सही सुमेलित नहीं है। बाकी सही सुमेलित बिल्कुल जो दे रखा है, स्त्री वश में रहने वाला उसको क्या कहा जाता है? स्त्रैण है, जो कि आजकल प्रैक्टिकली लोग रहते ही हैं। चलिए, जिस पर विश्वास किया जा सकता है उसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है विश्वसनीय, ठीक है, तो यह भी सही है। अगला दे रखा है, पुलिस या सेना में नया भर्ती जवान, उसको क्या कहा जाता है? एक शब्द में रंगरूट। पचासवां नंबर है कि जिसके हृदय को चोट पहुंची हो, जिसके हृदय को चोट पहुंची हो, एक शब्द में आप क्या कहेंगे? यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए मर्माहत। ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है विशेष और विशेषण से, जो कि काफ़ी आसान होते हैं प्रश्न आपको सॉल्व करना, ठीक है, अगर आपने थोड़ा सा दिमाग लगाकर पढ़ा है तो बहुत आसान है चीज़ें। एक विशेष शब्द का आपको यहाँ पर चयन करना है जो कि नहीं है, पूछा जा रहा है एक विशेष शब्द नहीं है। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब होगा। जो प्रदत्त दे रखा है, प्रदत्त जो है अपने आप में एक विशेषण शब्द है और इसका जब विशेष से बनाएंगे तो ये हो जाएगा, हाँ एक्सक्यूज मी, प्रदान, ठीक है, क्या हो जाएगा? प्रदान हो जाएगा। वहीं पर जब ज्योतिष की अगर बात की जाए तो ज्योतिष जो है एक विशेष शब्द है, इसका विशेषण क्या होगा? ज्योतिषी, ठीक है, क्या होगा? ज्योतिषी हो जाएगा। सांप का विशेषण क्या हो जाएगा? सापित हो जाता है, ठीक है, सापित। और श्रम की बात की जाए तो श्रम का क्या हो जाएगा विशेषण? श्रमिक हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। बावनवा नंबर है, एक विशेष शब्द का आपको चयन करना है, यहाँ पर आपका सही जवाब होगा क्या? ऑप्शन सी, निसर्ग जो है एक विशेष शब्द है और इसका जब विशेषण आप बनाएंगे तो इसका जो विशेषण होगा वह होगा नैसर्गिक, ठीक है, क्या हो जाएगा? नैसर्गिक। जबकि जो दरिद्र दे रखा है यह अपने आप में एक विशेषण है और इसका जो विशेष बनाएंगे तो हो जाएगा दरिद्र, ठीक है, क्या होगा? दरिद्र। राष्ट्रीय की बात की जाए तो राष्ट्रीय का जो आप विशेषण बनाएंगे ये अपने आप में विशेषण है, इसका जो विशेष होगा वह हो जाएगा राष्ट्र हो जाएगा। सामसिक जो दे रखा है तो सामसिक का जो होगा, हाँ वो हो जाएगा सामसिक का होता है समास, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है जो दोस्तों कि लाखों लोग ताजमहल देखने जा रहे हैं, वाक्य में आपको विशेषण बताना है। यहाँ पर आंसर के हिसाब से तो विशेषण, इसको आप विशेषण कर लीजिए, ठीक है। विशेषण क्या, विशेषण आपको यहाँ पर विशेषण बताना है। लोग दे रखा है, ताजमहल दे रखा है, सही में आप ले लीजिए, लोग है ताजमहल है, यहाँ लिख लीजिए देखने, और डी ऑप्शन आप ले लीजिए लाखों, ठीक है। यहाँ पर आपको विशेषण बताना है, ठीक है। क्या बताना है, विशेषण। तो विशेषण में आप जानते हैं जिस शब्द के द्वारा किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताई जाती है उसको कहा जाता है विशेषण। यहाँ पर देखने जा रहे हैं, ठीक है, लोग जा रहे हैं, तो लोग ताजमहल देखने जा रहे हैं, ठीक है, लोग जो है वो ताजमहल देखने जा रहे हैं, तो ताजमहल तो अपने आप में एक विशेष से हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपको बताना है विशेषण, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, लोग जा रहे हैं, इसमें विशेषण क्या है कि लाखों लोग जी, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पर जो है वो डी सही जवाब हो जाएगा। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका एक शुद्ध विशेष्य विशेषण क्या है, विशेष विशेषण युग्म नहीं है, यानी गलत सुमेलित है। पहला दे रखा है चिंता चिंत्य, तो चिंता विशेष और इसका विशेषण होगा चिंत्य, बिल्कुल सही है। ऑप्शन गे ग्रस्त, ठीक है, बी जो दे रखा है गे और ग्रस्त, तो गे जो है अपने आप में एक विशेषण है, ठीक है, विशेष तो है नहीं। ग्रस्त भी आप में अपने आप में क्या है, विशेषण है, क्योंकि ग्रस्त जो दे रखा है, ग्रस्त का जो विशेष हो जाता है वो हो जाएगा ग्रास, क्या ग्रास होगा, ठीक है। जबकि जो गे है ये भी अपने आप में क्या है, एक विशेषण है, इसका जो विशेष होगा ग्रे का, गे का हो जाएगा गायन, ठीक है। इसलिए जो है सुमेलित जो दे रखा है गलत सुमेलित है, इसलिए ऑप्शन यहाँ पर भी सही जवाब होगा। कथन अपने आप में क्या है, विशेष है, इसका कथित हो जाता है, विशेषण यह भी सही है, ईषण का इष्ट यह भी सही है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। निम्नलिखित वाक्यों में से किस एक में सर्वनाम विशेषण का प्रयोग किया गया है, आपको बताना है। तो बहुत आसान है दोस्तों, देखिए वह, यह, ठीक है, वे, उसे, ये सभी के सभी जो है सर्वनाम आप जान रहे हैं, ठीक है, नाम की जगह उनका यूज किया इस संदर्भ में, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि विशेषण, तो विशेषण क्या है, विशेषण शब्द वह शब्द होता है जो संज्ञा अथवा सर्वनाम की, अब यहाँ पर संज्ञा है, मान लीजिए यहाँ पर संज्ञा जो है वह दे रखा है ये वो, ठीक है, संज्ञा अथवा सर्वनाम की क्या है, विशेषता बताए। वह गा रहा है, अब वो गा रहा है, अच्छा गा रहा है कि ख़राब गा रहा है, कुछ विशेषता ही नहीं यहाँ पर। किताब पढ़नी चाहिए, यहाँ पर भी कोई विशेषता कुछ खास नहीं। वह आदमी ईमानदार है, ईमानदार आदमी कैसा है? ईमानदार है। आदमी की विशेषता क्या है? ईमानदार, ठीक है। तो यह आदमी ईमानदार है। वह देश भ्रमण को जा रहे हैं, हाँ जा रहे हैं, जा रहे हैं, ठीक है, कोई नहीं। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सी सही जवाब हो जाएगा। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक गुणवाचक विशेषण नहीं है? गुणवाचक भारतीय भी गुणवाचक है, पापी, आगामी, सभी की सभी जो है वह गुणवाचक हैं। ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब हो जाएगा। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है? परिमाणवाचक के साथ क्रिया विशेषण, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन जो है वो बी सही जवाब होगा। राम बहुत थक गया था। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण कौन नहीं है? नहीं है। ऑप्शन बी यहाँ सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से विशेष विशेषण युग्मों में एक गलत है। यहाँ पर ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि जो भंजन दे रखा अपने आप में विशेष्य है और भंगुर जो है ये विशेषण है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर विशेष से विशेषण पूछा जा रहा है और यह जो है वो विशेष यानी विशेषण और विशेष है, इसलिए गलत है, ठीक है। बाकी वर्णन वर्णित, ठीक है, तो यह विशेष विशेषण, विशेष विशेषण, विशेष विशेषण, लेकिन यह क्या है? विशेषण विशेष है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं। अंतिम प्रश्न है और इसी के साथ साठ प्रश्न कंप्लीट हो जाएंगे और लास्ट में आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि साठ में आपकी कितने प्रश्न सही हो रहे हैं, क्योंकि हिंदी ही ऐसा सब्जेक्ट है जिसकी छः टॉपिक है, बहुत आसान है और यही जो है मेन आपका कंपटीशन जो है काफ़ी मदद करेगा बीट करने में, क्योंकि जीएस में एक सौ चालीस में आपको किसी भी हाल में गिरते गिरते नाइन्टी करने ही करने होंगे, ठीक है, क्योंकि अगर आरओ की तैयारी कर रहे हैं, ए आर ओ में थोड़ा कंपटीशन कम हो जाता है क्योंकि लोगों के पास ओ लेवल बहुत कम होता है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है वो विशेषण है? यहाँ पर आपका ऑप्शन जो है ए सही जवाब होगा, क्योंकि आग्नेय का जो विशेष्य होगा वो होता है अग्नि, ठीक है। बाकी जो मधु दे रखा है, मधु का मधुर हो जाता है। आसन का दे रखा है तो आसन शब्द का विशेषण बनाएंगे तो आसीन हो जाता है और कर्म का क्या हो जाता है? कर्मठ, ठीक है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, और नेक्स्ट जो टेस्ट सीरीज़ होगी ना आपकी, वो होगी जीएस से रिलेटेड, ठीक है। तो जीएस भी हम लोग स्टार्ट करेंगे क्योंकि नवंबर चल रहा है और पाँच दिसंबर को पेपर है। Thanks for watching.